हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं Abhay Kumar Shukla, group D employee in indianrailway, आप सभी का अपने चैनल STUDENTFEVER में स्वागत करता हूं। जैसे कि आज का जो टॉपिक है वो है RRB NTPC KOLKATA ZONE का level3 का कट ऑफ, ठीक है। तो यहाँ जो बात होगी ये थोड़ा सा और सबसे अलग हट के है और इसके बारे में प्रिडिक्शन, इसके बारे में प्रिडिक्शन करना थोड़ा सा टफ भी है कि कैसे आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो मैंने जहाँ तक वो प्रयास किया है कि कितने ऐसे बच्चे हैं जो सभी अलग-अलग जोन में जाएंगे, अलग-अलग लेवल में जाएंगे और उनका क्या स्कोर इसमें इफेक्ट करेगा। तो आइए समझते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, इससे एक हमको भी मोटिवेशन मिलेगा और मैं आगे वीडियो बनाता रहूँगा। ओके, और जो भी इसमें थोड़ा सा मिस्टेक अगर हो तो उसके लिए सॉरी, thank you. बढ़ते हैं आगे। नॉन टाइपिंग पोस्ट, ये पूरा का पूरा जो पोस्ट है वो नॉन टाइपिंग है। level3 का जो भी आप पोस्ट देख रहे हैं वो सारे नॉन टाइपिंग पोस्ट है। इसमें दूसरा आप कोई एग्जाम नहीं होगा, इसी पे आपका फाइनल मेरिट बनेगा, आप भी जानते हैं। इसमें टोटल पोस्ट जो है वो है यूआर का 265, ओबीसी का 59, ईडब्ल्यूएस का 47 और एससी का 69, एसटी का 33। अब आइए, अभी जो रिजल्ट दिया हुआ है वह level3 का जो रिजल्ट अभी आपको नहीं दिया है, उसमें केवल level2 और level5 का दिया हुआ है, क्योंकि इसमें टाइपिंग पोस्ट तो थे ही नहीं। अब इसमें सबसे बड़ी फैक्टर यह है कि इसमें प्रिडिक्शन करने से पहले आपको ये जानना होगा कि वैसे व्यक्ति जो बस ट्वेल्थ पे फॉर्म भरे हैं, जिनका केवल ट्वेल्थ पास है या इक्विवेलेंट है, जैसे कि मैं यह बोलना चाह रहा हूं कि जब फॉर्म वो डाले थे उस समय वह केवल या तो ट्वेल्थ पास किए हुए थे या ग्रेजुएशन में गए थे लेकिन उनका सर्टिफिकेट उनको नहीं मिला था। बहुत सारे ऐसे यूनिवर्सिटी हैं जिनके सर्टिफिकेट इशू नहीं हुए थे, जिसके कारण वह केवल ट्वेल्थ लेवल ही भर पाए थे। अब ये तो फिक्स है कि वे बच्चे जो कि इसमें अगर टॉप में होंगे वो level5 में नहीं जाएंगे, चाहे उनका 100 मार्क्स क्यों ना हो, 95 मार्क्स क्यों ना हो, ठीक है। तो वो फिक्स है कि पहला प्रेफरेंस level3 में ही जाएंगे, उसके बाद level2 में कोई भी अपना लेवल ऊपर ही प्रेफरेंस देता है। अब आते हैं इसके बारे में कि क्या कट ऑफ होगी यहाँ की। तो इसके लिए मैंने एक छोटा सा रैंक आईक्यू का डाटा देखा, तो उसमें क्या है कि मैंने यह देखा कि जिनका मार्क्स 86.33 है वैसे बंदे मात्र 281 बंदे हैं, ठीक है, जिनका मार्क्स 86.33 है, ठीक है, 281 बंदे हैं। अब इस 281 बंदे में ये जरूरी नहीं है कि सारे बच्चे इसमें ट्वेल्थ ही हैं या सारे बच्चे ग्रेजुएशन हैं, इसमें दोनों कंबाइंड हैं। तब जब इसको आप गौर से देखिएगा तो इसमें 90 ऐसे बच्चे हैं जो ट्वेल्थ पास हैं और बाकी जो रिमेनिंग है वो क्या है, ग्रेजुएशन है। अब बताइए लगभग 190 के आसपास आएगा, एक सौ इक्यानवे ऐसे हैं जो ग्रेजुएट हैं। तो आप हमसे बताइए, क्या ये 191 जो बच्चे हैं ये सारे चले जाएंगे level3 में? नहीं, ये कतई संभव नहीं है, क्योंकि ऐसे बच्चे जिनका level5 और level6 में अच्छे में मार्क्स है वो कभी level3 में नहीं जाएंगे। वो अपना लेवल नीचे क्यों करेंगे? उनका सिलेक्शन जब level5 में होगा तो वो फर्स्ट प्रेफरेंस level6 level5 दिए हुए हैं तो उनका उधर हो जाएगा। आपको मैं एक छोटा सा डाटा बता रहा हूँ, जैसे कि अभी तो ये पूरा डाटा नहीं दिया हुआ है, तो 90 ऐसे बच्चे हैं, इसको मान लीजिए आप एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस ऐसे बच्चे हैं, क्योंकि इस मार्क से ऊपर जाने में थोड़ा सा कम सीट, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का इससे ऊपर नहीं मिलेगा आपको, तो 125 ही मैंने बढ़ाया है। 125 ऐसे बच्चे हैं जो ट्वेल्थ पास आउट हैं, और रिमेनिंग जो है वो 175 मान लीजिए, ऐसे 175 नहीं 225 इसको मानिए, जो कि ग्रेजुएट लेवल वाले में से भी आएंगे, कुछ इधर से भी, इतने बच्चे हैं, 350 ऐसे बच्चे होंगे जिनका मार्क्स 86.33 के अप्रॉक्स में होगा। अब देखिए मैं आपको एक छोटा सा डाटा बता रहा हूँ, दूसरे पे क्यों, मैं अपने पे ही बता रहा हूँ। आइए, मेरा level5 में भी 89.33 है, ठीक है, और level3 में भी मेरा 89.33 है, level2 में भी 95.46 है। अब बताइए आप हमको कि मैं इस level5 में क्यों नहीं जाऊंगा? ऊपर मेरा level6 में भी है, लेकिन उसमें साइको और सब लेकर मेरिट बनेगा, उसके बाद उसको हटा देते हैं। level6 को छोड़िए, अभी उसमें क्या है, फाइनल मेरिट का लोचा है कि मेरिट किसका बनेगा किसका नहीं, तो इसको हटाइए। level5 में जब 89.33 है, कंफर्म है कि हमको एक जीजी गुड्स गार्ड या senior commercial cum ticket clerk मिलना ही है, नॉन टाइपिंग पोस्ट। और मैं टाइपिंग मार रहा हूँ तो मेरे जे ए ए भी मिलना तय हो सकता है, अगर मेरा टाइपिंग उस दिन अच्छा गया तो। ऐसे टाइपिंग मैं मार रहा हूँ, अच्छा है टाइपिंग, तो आप आइए, आपको मैं बता रहा हूँ, जब हम उधर सिलेक्शन ले लेंगे तो फिर मैं इधर कैसे आऊँगा? तो इधर तो एक सीट 89.33 वाला आपके लिए वैकेंट छोड़ दिया ना। ऐसे ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनका level5 अच्छा गया है और level3 भी अच्छा गया, वो आपके लिए एक सीट इधर छोड़ के जाएंगे। तो ऐसे में कभी भी आपका कट ऑफ हाई नहीं जा सकता है। ये बच्चे आपके में श्योर है कि ये रहेंगे, तो आपका सीट ठीक है, मानते हैं 90 से ज़्यादा है, किसी भी कैटेगरी के हों, OBC, general, E, SC, ST कोई भी है, तो ये जनरल में ही ना जाएंगे जब इनका मार्क्स ज़्यादा है तो। तो इनका मार्क्स ज़्यादा है तो 86.33 वाले ऊपर रहेंगे। इस प्रकार से अगर आप कट ऑफ का डिसीजन करते हैं, बिल्कुल चिंता में नहीं आइए कि बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर आपको बता रहे हैं कि 90 प्लस मार्क्स आएगा। उनसे पूछिए कि क्या आपने एग्जाम दिया था उसमें 95 प्लस लाए हैं, 90 प्लस अभी में नहीं लाए होंगे, और वो अभी ज्ञान देंगे कि नहीं 95 प्लस मार्क्स जाएगा। ऐसा कहीं नहीं है, धीरे धीरे सभी लेवल में मार्क्स घटेंगे और आपका कट ऑफ डाउन जाएगा, इससे भी डाउन जाएगा आपको level2 का कट ऑफ। तो मेरे अनुसार से इसका जो कट ऑफ होगा वो फाइनल मेरिट 85 से लेकर और 86 के पास में रहेगा, ठीक है। आप बोलिएगा कि सर तो आप एक ही नंबर क्यों घटाए, 86.33 में तो आपको इतने स्टूडेंट मिल रहे थे और इसमें से कुछ चले जाएंगे ग्रेजुएशन में, तो आप इतना कम क्यों घटाए? तो आपको पता होगा कि एक नंबर के बीच में तीन स्टेज आता है, 85.33, 85, 85.667, फिर 86। तो इस तीन स्टेज में लगभग 300 बच्चे आ जाते हैं, 2 से 300, तो वो बच्चे इफेक्ट करेंगे। आपका मार्क्स का जो रेंज है यही रहेगा 85 से 86 के बीच में। ओबीसी का कटअप मैं क्यों कह रहा हूं कि 84.66 रहेगा, 84.66 मैक्सिमम है, ये थोड़ा सा माइनस भी हो सकता है, लेकिन इतना रहेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ देखिए इसका सीट सबसे कम है ओबीसी का, मात्र 59 सीट है, तो इसका कटअप कितना जाने वाला है 84.66। ईडब्ल्यूएस का कटअप यहाँ से अगर आप डिसाइड करते हैं, जो मैंने डाटा अपने लिखा इसमें, तो उसमें आपको पता चलेगा कि इसका 81 से लेकर और 82.33 तक इसका कटअप जा सकता है। एससी का कटअप 78 मैक्सिमम 77 पॉइंट से लेकर 77 से लेकर और 78 के बीच में जाएगा। एसटी का जो कटऑफ है वो 76 से डाउन रहेगा, 76 से अप नहीं होगा इसका कटऑफ, क्योंकि इसका सीट यहाँ पे भी ठीक ठाक है एसटी का और एससी का, तो ये 77 सेट और ये 76 से डाउन रहेगा, यानी 75 76 के बीच में इसका कटऑफ रहेगा। इस प्रकार से आपका कटऑफ रहना, अगर आप इस रेंज में प्लस माइनस वन में हैं तो आप अपने आप को सेफ समझिए, ठीक है, और आपका एक सीट कंफर्म रहेगा, ये मेरा पूरा विश्वास है, ठीक है। ओके, अगर आप सब सभी को मेरा यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो कृपया मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अपने सभी दोस्तों के बीच शेयर कीजिए और इस पर कमेंट कीजिए। आपका अगर प्यार मिला रहेगा तो मैं आपके लिए level2 का भी कट ऑफ यहाँ से बनाऊंगा। level2 का फाइनल कट ऑफ जो नॉन टाइपिंग पोस्ट है और टाइपिंग पोस्ट दोनों के लिए किया जाएगा। आप सभी कमेंट में ज़रूर करें, मैं आपके लिए बनाऊंगा जल्द से जल्द। ओके, thank you, जय हिंद, जय भारत।